दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर दोस्तों, आप सभी को बता दें कि धर्मशाला में नहीं रुक रही है बारिश, मैच रद्द होने के पूरे आसार। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel cricket DekhoJi में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि भारतीय टीम और साउथ अफ्रीका के टीम के बीच पहला T20 मुकाबला आज खेला जाना था। तो दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम को सपोर्ट करते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट एक हज़ार लाइक का है, तो फटाक से नीचे जाइए, अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दी कि टीम इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच तीन मैचों की T20 सीरीज का पहला मुकाबला धर्मशाला के मैदान पर खेला जाएगा। जी हां दोस्तों, इस मैच में टीम इंडिया की निगाहें जीत के साथ आप सभी को बता दी कि करने पर होगी। वहीं पर दोस्तों, हालांकि इस मैच में बारिश का साया बना हुआ है और इस वक्त मैदान पर जमकर बारिश हो रही है। दोस्तों, आप सभी को बता दी कि यहां पर बड़ी खबर आ रही थी कि दोस्तों बारिश की वजह से टॉस में देरी हो सकती है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दी कि समय आप सभी को बता दी कि इस रात साढ़े छह बजे पर टॉस होना था, लेकिन बारिश की वजह से यह टॉस नहीं होता हो पाया है। दोस्तों, ताज़ा खबर के मुताबिक इस मैदान पर दोपहर एक बजे से लगातार बारिश हो रही है और दोस्तों बताया जा रहा है कि मैच भी रद्द किया जा सकता है। दोस्तों, आप सभी के लिए बता दें कि 2015 में यानी कि चार वर्ष पहले भारत और साउथ अफ्रीका के बीच इस मैदान पर एक मैच खेला जा चुका है, जिसमें टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा था। इस मैच में रोहित शर्मा ने शानदार बल्लेबाजी की थी और शतक भी लगाया था। टीम इंडिया के पास उस मैच में मिली हार का बदला लेने का पूरा मौका यहां पर है दोस्तों। वहीं पर भारतीय टीम साउथ अफ्रीका के खिलाफ अपनी धरती पर T20 में पहली जीत की तलाश में होगी, क्योंकि भारतीय सरजमीन पर उसे दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ एक भी मैच में जीत नहीं मिली है। ऐसे में दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यहां पर आप सभी से हम एक बार फिर से बताते हैं कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच इस मुकाबले में बारिश लगातार शुरू है शुरू हुई है और ऐसे में आप सभी को बता दें कि यहां पर मैच देरी से शुरू हो सकता है। कब तकरीबन तकरीबन नौ बजे से शुरू हो सकता है, या तो फिर बारिश नहीं रुकी तो इस मैच को रद्द किया जा सकता है। तो दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। दोस्तों, इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ एक हज़ार लाइक का है। तो चलिए दोस्तों, फटाक से अभी के भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी जरूर दबाइए ताकि हर खबर आपको सबसे पहले मैं पहुंचाते रहूंगा। तो चलिए दोस्तों, अगली वीडियो में मिलते हैं।